वाराणसी के बसदों में कंड़क्टरी करने वाला एक कंड़क्टर मुन्ना बजरंगी जोड जोड से आवाज लगा कर सवारियों को बुलाने वाला कंड़क्टर मुन्ना बजरंगी कब बन गया समाज का दुश्मन कोई नहीं जानता कुछ और भी लोग टार्गेट पर हैं आपके दुश्मन है अभी आपके दुश्मन ज़रूर होंगे इसे पर तो कुछ लोगों कोई नाम बताएंगे किसी दुश्मन का जिसको टार्गेट पर लेना आगे दुश्मन दुश्मन होता भाई से उसका या नाम लेने का अगले एक तो नाम ने अभी है कौन से दुश्मन है निशाने पर पहुँस्ट रख़एंगे तो नाम रहें दिल्ली पुलिस ने जब उससे और उसके साथ रह रही दो महिलाओं को पकड़ा तो वो मुंबाई के मलाड इलाके में एक सुसाइटी में अपना मकान देकर रह रहा था साथ में थी उसकी एक गाड़ी मलाड इलाके की यह वही बिल्डिंग है जहाँ पर यूपी का डॉन रहता था मुन्ना बजरंगी पुर्फ प्रेम प्रकास सिंग सी विंग में वो रहता था पहले मंजिल पर 102 नमबर फ्लैट है जहाँ पर वो करीब 4 साल से रह रहा है तीन साल तक हो यहाँ पर किरायदार के रूप में रहा पिछले एक साल से उसने फ्लैट खरीद लिया था जिससे उसने फ्लैट खरीदा है क्राइम ब्रांच इस वक्त उससे पूस्ताच कर रही है लेकिन यहाँ सोसाइटी में कोई भी जुबान खुलने को तेयार नहीं है कि यूपी का इतना बड़ा डॉन यहां रहता था उसकी वेरिफिकेशन नहीं भी थी या कोई उसके बारे में कुछ भी नहीं जानता था कि उसकी दिंचरिया क्या थी कैसे रहता था क्या काम करता था लेकिन हमारे सुत्रों के हिसाब से जो हमें पता चला है कि वो उसके पास फोर विलर गाड़ी भी है उसी पारकिंग लॉट में उसकी गाड़ी खड़ी रहती है सूत्रों के मुताबिक मुन्ना बजरंगी इस घर में भले ही गाड़ी रखता हो और शान से रहता रहा हो पर वो मुंबाई में आटो रिक्षा चलाता दुआ क्या कोई सोच सकता है कि मुमबई में आटो रिक्षा चलाने वाला एक सक्स यूपी का बड़ा डॉन हो सकता है इस हाटो रिक्षा में क् 관련 शवारी की होगी लेकिन किसी को इस बात का ऐसास तक नहीं हुआ कि रिक्सा चालर यूपी का एक बड़ा गैंग्स्टर यानी मुन्ना बजरंगी है मुन्ना बजरंगी के बारे में इलाके के आस पास रहने वालों को खतई इल्म न था कि वो एक बड़ा अंडरवल जॉन है यहां तक कि मुन्ना को रोज तंबाकू देने वाला पूरब का पानवाला भी उसे नहीं पहचान पाया था उसकी वज़ा थी कि जॉनपूर के रहने वाले इस डॉन का चेहरा पुलिस की फाइल में मौजूद उस फोटो से काफी बदल गया है जो अब तक लोगों के सामने मुन्ना बजरंगी का चेहरा लेकर आती है मलाज के सिमारत में आने से पहले मुन्ना बजरंगी ने मुंबई के समुद्र को बना रखा था अपना ठिकाना साथ लाख काइनामी बदमाश मुन्ना बजरंगी मुंबई की दर्या में खड़े समुद्री जहाजों में रहता था छिपकर पुलिस की नजरों से मुन्ना ने बनाया समुद्र में ठिकाना लेकिन उसके गुनाह से परिशान था जमाना पर समीन पर उत्रा तो जंजीरों में चक्रा ये है मुन्ना बजरंगी दिल्ली पुलिस के स्टेशलसल के कबजे मुंबई के मलाद इलाके में पकड़ा गया कल एक टीम जिसमें इंस्पेक्टर हिदे भूशन और इंस्पेक्टर लरिद महुन नेगी थे ये एक केस के स्टेशले में बबबे गए वहां इन्होंने नामी गैंक्स्टर प्रेन पताव सिंग एलियस मुन्ना बजरंगी को एरेस्ट किया 11 साल पहले दिल्ली पुलिस के एंकाउंटर स्पेस्लिस राजबीर सिंग नहीं कुख्यात माप्या मुन्ना बजरंगी को गिरफतार किया था वस 2008 में जब एस्टीपी राजबीर सिंग की हत्या हुई तो इस बास की चर्शा जोरू पर थी कि मुन्ना बजरंगी नहीं एस्टीपी राजबीर सिंग की हत्या उनके ही बिजनेस पार्टनर विज़ा भार्टवास के हाथों करवाई है लेकिन अब जब मुन्ना बजरंगी दिल्ली पुलिस की ग्रफ में है तो दिल्ली के पुलिस कमिशनर वायर रटवाल ने साफ कर दिया है कि एस्टीपी राजबीर सिंग की हत्या से मुन्ना बजरंगी का कोई लेना देना नहीं है जिसके बाद इसे नैनी जेल भीजा गया है जहां से ये जमानत पर रिहा हुआ और अब 11 साल पार एक बार फैर दिल्ली पुलिस की हत्ते चौँआ मुंबाई साथ लाख रुपए के इस नामी बदमाश मुन्ना बजरंगी पर नवंबर 2005 में बीजेपी विधाय कृष्णनंद राय की हत्या 2003 में बीजेपी निता अनिल राय की हत्या 1996 में बीजेपी निता राम चंदर सिंग की हत्या के हरूप इसके अलावा इस पर 40 से अधिक गुनाह दर्ज है यूपे पुलिस के तोला और CBI के 5 लाख रुपए का ये इनामी बदमाश मुन्ना बजरंगी 11 साल से पराद था वो पुलिस की पकड़ में आये बिना गुनाहों को अंजाम दे रहा था और छिप कर अपने गुनाह का निजाम चला रहा था मुंबाई में समुद्र के बीच खड़े जहाजों अपना तेरा जमाने वाले मुन्ना बजरंगी ने कभी मुबाईल फोन का इस्तिमाल नहीं किया वो PCO से फोन पर संपर्ग साता था और जब इस रंडीत का पता पुलिस को चला तो इनी PCO बूत का पीछा करते हुए पुलिस ने इसे थर्दबो चाए फारानसी में बस कंड़क्टरी करने वाले मुन्ना बजरंगी ने नाबाली गुम्र में ही गुनाह की दुन्या में कदम रख दिया और फिर पुर्वांचल एक के साथ अपराद करने वाला पहला अपरादी बना मुन्ना बजरंगी मुन्ना कबर्जी का माहिर खिलाडी था लहाजा सांस रोकने में भी महारत थी उसे और इसी वज़ा से वो कई एंकाउंटर में अपनी जान बचा पाया पुर्वांचल में बादशाहत की जंग लड़ रहे मुक्तार अंसारी और ब्रजेश सिंग में से मुक्तार के साथ जुड़ा मुन्ना बजरंगी और ब्रजेश सिंग के साथियों के खिलाप गोली चलाने लगा कृष्णानंद राय के हत्या मुन्ना का एक ऐसा ही गुनाह था जिसने पुर्वांचल में उसको गुनाह के शिखर में बिठा दिया अंडर वर्ल्ड के रास्तों में चलते हुए जोटे सिप्यादे मुन्ना बजरंगी ले लाशों की सीली पर चलते हुए रेलवे के ठेके और कोईले की ठेकेदारी में अपने हाथ काले की है तो पैसा भी कमाया ग्यारा साल में उसका चेहरा मोहरा और पहनावा सब बदल गया पुलिस के बीच बहेंगी स्काई ब्लू शर्ट पहने मुन्ना बजरंगी कहीं से क्रिमिनल नहीं दिखता और यही बदला उसे अक्दर पुलिस के निगाहों से बचा रहा था अरब जबकि मुंबई के मलाज से पकड़ा गया मुन्ना बजरंगी तो जेल में उसके साथ उसके पॉस मुखतार अंसारी और दुश्मर रजेश सिंग दोनों जब आप हिंसा कर रास्ता अपनाते हैं तो आपकी नियती आपका खात्मा भी हिंसा से होता है मगर ये कहने के बावजूद हमें कहना चाहेंगे कि जेल में जिस तरह से मुन्ना बजरंगी की हत्या हुई वो कई सवाल खड़े कर रही है हमारी व्यवस्था के ओपर तो कि जेल मंत्री कोई और नहीं बलकि योगी आदितनात हैं हमारे यूटूब चैनल देनिक विजे निउस को सब्सक्राइब करें साथ ही बैल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सभी अपडेट सबसे पहले आपको मिल सकें